नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Hit and run मामले में जो कानून में बदलाव हुआ है, उस कानून के बदलते ही तमाम ड्राइवर सड़क पर उतर आते हैं। बीते कुछ दिनों पहले मध्य प्रदेश में चर्चा होती हुई नजर आई कि ड्राइवरों ने मध्य प्रदेश में चक्का जाम कर दिया है, हड़ताल कर रहे हैं केंद्र सरकार के खिलाफ, राज्य सरकार के खिलाफ, जिसके बाद इन जो प्रदर्शन की खबरें और तस्वीरें सामने आई, उसमें यह भी देखने को मिला कि ये सिर्फ कानून में बदलाव के बाद मध्य प्रदेश में ड्राइवर लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं, बल्कि हर राज्य में हर तरीके से प्रदर्शन किया जा रहा है। जहां अभी तक मोहन सिंह यादव के खिलाफ शिकंजा कसा जा रहा था, अब ये लड़ाई ड्राइवरों की राजस्थान में भी देखने को मिल रही है। दरअसल आपको बता दें कि अब हाईवे को जाम करते हुए ड्राइवर नजर आ रहे हैं। ये सिर्फ truck driver नहीं है, बल्कि निजी वाहन से जुड़े हुए भी कई ड्राइवर मौजूद नजर आ रहे हैं, जो सीधे-सीधे तौर पर धरना प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं, इस कानून के खिलाफ, इस कानून को हटाने की मांग करते हुए दिखाई दे रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि अजमेर कोट राजमार्ग पर ये, अ, प्रदर्शन देखा जा रहा है और यहाँ पर ड्राइवरों ने चक्का जाम कर दिया है। इससे पहले, अ, ड्राइवर यूनियन की और सरकार के बीच में बात हुई थी, जिसको लेकर ये कहा गया था कि इस कानून को रोक दिया जाएगा, अभी इसे लागू नहीं किया जाएगा। लेकिन ड्राइवरों को ये डर सता रहा है कि अगर ये कानून लागू हो जाएगा तो उनके पास क्या रह जाएगा जीने के लिए, क्योंकि जिस कानून को यहाँ पर लाया गया है भारतीय न्याय संहिता के तहत है। इसमें यह बदलाव किया गया है कि अगर आपकी गाड़ी से किसी की हत्या हो जाती है या आपकी गाड़ी से किसी की टक्कर हो जाती है तो उसमें 7 लाख का जुर्माना उस ड्राइवर को देना पड़ेगा और साथ ही साथ 10 साल की सजा भी सुनाई जाएगी। तो ऐसे में इसके खिलाफ अब राजस्थान में बड़ा हंगामा देखने को मिल रहा है। अजमेर कोटा की बात करें तो वहां पर हंगामा देखने को मिल रहा है और भजनलाल सरकार से मिलने की बात यहां पर अब ड्राइवर करते हुए नजर आ रहे हैं। अब देखना होगा कि क्या Bhajanlal Sharma उनके हित में फैसला सुनाते हुए नजर आते हैं, केंद्र सरकार से मुलाकात करेंगे, बदलाव करने की बात करेंगे या फिर ये मामला यूं ही बढ़ता जाएगा। क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।